तो बच्चो अब हम करने वाले है इसका second part ठीक है तो बड़ा easy यह यह भी देख लेते हैं इसको यह कह रहा है देखें यह कह रहा है वही एक काइड गीवन है मुझे जो की bc जो है bc क्या है इकोल है cd के देखो यह उपर वाले यह जो bc है यह इकोल है cd के और यह नीचा वाला पार्ट है जो ad है यह इकोल है किसके ba के है और आपको efg क्या है आपको midpoint even तो मुझे यह प्रूव करना है कि जो efg है efg is 90 degree angle efg मतलब यह 90 degree है यह वाला पार्ट जो है यह 90 degree यह प्रूव करना है तो बढ़ा easy है तो मेरे को पहले construct करना पड़ेगा यह ना देखो मैं आपको दिग्या होगा है मैंने पहले इसे construct कर लिया है construct करना पड़ेगा लाइन या फिर मैं join करा लेता हूं लाइन join line AC and BP ठीक है अब देखे मैंने line join करा दी तो अब मैं यहां पर क्या लिखेंगा मैं यहां पर लेता हूं int triangle BCD को मैं ले लेता हूं और यहां पर देखें जो मेरा E है and जो मेरा F है are midpoint of CD and CB right यह देखे CD और CB के midpoint है E in F तो मैं यह बोल सकता हूं कि जो मेरा E F होगा is parallel to DB right E F is parallel to DB और मैं यह बोल सकता हूं कि भई मेरा E F है is equals to half of DB right जो मेरा E F है यह मेरा half of DB हो जाएगा बड़ा easy होगा मेरा तो यह है ना तो मैं यह बोल सकता हूं कि जो मेरा E F होगा is parallel to DB ठीक है अब मैं यहाँ पर इसको point को alert कर देता हूं इस point को मैं देता हूं M इसको देता हूं O और इसको देता हूं N ठीक है M O N ठीक है अब यहाँ पर देखिए बड़ा ही interesting है जब मैंने इसको kaटा तो obviously बात है यह bisector बना होगा, है ना, जब मैंने इसको काटा, तो यह क्या है, bisector बना, ठीक है, तो मैं यह बोल सकता हूँ, कि जो मेरा, देखो, मैं यहां से इसको bisect किया, इसको यहां से bisect किया, तो यह 90 degree हो गया मिर पे, ठीक है, और यह मुझे prove करना है, कि 90 degree, यह मुझे prove करना है, ठीक तो देखिए अब यहाँ पर देखिए यह वाला देखो यह वाला पार्ट देखना ठीक है यह ऐसा करकर कुछ हो गया मैं यह पर डाइग्राम मना लेता हूं ऐसा करकर ठीक है अब यह मेर्पे M है यह मेर्पे F है यह मेर्पे N है ठीक है और यह मेर्पे O है तो मैं एक काम क्योंकि यह कह सकता हूं कि यह जो मेरा क्योंकि फ पूरा तो मैं यह बोल नहीं सकता कि बखिग जो इस पैरलल टू यह D B के जगह देखो यह पूरा D और यह B ठा तो इस M F के जगह ON लिख सकता हूं ना मैं क्योंकि यह पूरा E F इस पैरलल टू डी भी था तो मैं यह बोल सकता हूं कि भई जो M F होगा यह भी पैरलल हो तो देखे, तो मैं क्या करता हूं? देखे, तो मैं लिखता हूं, म, O, देखो बहुत प्याद से सुनना, M, O, N, येवाला एंगल, येवाला एंगल, और येवाला एंगल, इकवल होता है, आपको पता है न, M, O, N, प्लस एंगल, M, F, N, is equals to 180 degree के बराबर होता है, अगर मैं य ये ऐसा बनाऊ, तो देखें ये दोनों एंगल क्या होते हैं, पैललोग्राम के आपोजिट एंगल, ये वाला और ये वाला 180 के बराबर होते हैं, ये प्रॉपर्टी आप जब मैं रेक्टि लीनियर फीगर्स का चप्टर कराऊंगा उसमें बहुत अच्छे से मैंने, डीटेल सारे जित्ते भी फीगर्स हैं, उनके में प्रॉपर्टी भी बताने वाला हो, ठीक है, तो बड़े मजे में आपको जल्दी मिलने वाला है, बस इसके बाद ही, तो फिर देखेंगे उसको है न, तो देखें मैं इन दोनों का सम 180 लिख सकता हूँ, ये वाला और ये वाले का स और देखो मुझे यही चीज़ था, यही निकालना था, ठीक है, कि भई, EFN मुझे, EFG मुझे यही निकालना था, यही तो निकालना था मुझे, ओव्यस सी बात है, MFN मुझे 90 निकालना था, तो देखें यह हो जाएगा 90 है, इधर आके हो जाएगा negative, तो देखो, angle MFN equals to 90 degree और मुझे यही निगाल ला था और इस M F N को में क्या लिख सकता हूं इसको मैं लिख सकता हूं एंगल E F G भी लिख सकता हूं तो देखो सेम अगया एंगल सेम ही है ना मेरे पर देखो यह मेरा आशार आ जागया इसका काफी एजी था यह कुशन है तो अब यह से कटा है अब इसका सेकिन पार्ट करते है पुच्छो मुझे अब सेकिंड पार्ट देखना इसका ठीक हाओ काईट ऑलेगा यह कह रहा है लाइन थू तो यहां से मैंने line drawn की यह, यह line drawn कर दी, ठीक है, line drawn through G and parallel to EF, यह जो G, यह जो GH है, यह parallel है EF के and bisector of DA, यह मुझे prove करना है, तो देखो, मैं बहुत easily इसको prove करता हूँ, ज्यादा इसे कीचेंगे भी नहीं, बड़ा easy है यह, in triangle, मैं लिख लेता हूँ, A, D, B, है न, A, sorry, A, B, A, B, देखे, A, B, और यह वाला पूरा है, यह वाला पूरा है, यह वाला पूरा है, तो देखो, simple है, यहां से मुझे पता चल रहा है कि, भई, G का है, G is, mid point of AB, बड़ा easy है, यह तो हम्हें पता ही है, given था, तो मैं इस conclusion से बोल सकता हूँ, कि जो मेरा HG है, यह जो मेरा HG ह ठीक है यह किसके पैरलल हो जाएगा डीवी के सिंपल है है ना यह मेरा पैरलल हो गया और मैं जो पता था कि भई जो और मुझे मैंने प्रिवेसली सॉल्व किया है कि जो मेरा EF है वो भी मेरा जो मेरा EF है वो DBK के एकोल है तो देखो previously मैंने यह solve किया था कि जो मेरा EF है वो किसके parallel है DBK parallel है तो मैं यह इस conclusion से बोल सकता हूँ यह मैंने previous उपर solve किया था सिर्फ पहले न previous मैंने solve किया था इसलो कहा है यह वह स्कूब कर दिया चीन हो बोल सकता हूँ झो great फंटर्यों होगा मै रहå कि दिवे वह सकता हूँ था जो मेरा h है यह midpoint जाएगा मेरा dA का है न तो यह जो मेरा h है h is midpoint of dA तो देखे यह मेरा h क्या आगया midpoint आगया बड़ा easily मैंने solve कर दिया dA का मेरा midpoint आगया h तो मैं यह बोल सकता हूँ hence line drawn to g तो मैं बोल सकता हूँ क्योंकि जो line drawn हो जी से वह parallel है ef के ठीक है तो इस conclusion से मैं यह बोल सकता हूँ बड़ा easy है तो मैं बोल सकता हूँ hence line drawn through g and parallel to ef bisect dA यह पूरा का पूरा लिख लेना hence के साथ ठीक है तो यह भी हमारा solve हो गया काफी easy था हमारा 11th question भी अब हम 12th में और last question में इसके proceed करते है